आज हम होल तंदूरी चिकन कुकर के अंदर बनाएंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी है, बहुत ही सिंपल है। वीडियो को शुरुआत करते हैं। यहाँ पर मैंने होल चिकन लिया है, अच्छे से क्लीन कर लिया मैंने। सबसे पहले तो इसके टांगे जो है धागे से मैंने बांध कर रखी है ताकि चिकन बिखरे नहीं और देखने में भी सही लगे। इसके बाद इसके ऊपर ऐसे कुछ कट्स लगाने हैं ताकि मसाला अंदर तक जाए और चिकन जब हम गलाएंगे तो ये जल्दी से पक जाए। तो इसको हम दो तरह के मैरिनेशन इसके ऊपर लगाने वाले हैं। सबसे पहला वाला रेडी करते हैं। एक बाउल में हमने डालना है आधा चम्मच नमक, पाव चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर और एक नींबू का रस। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारा फर्स्ट मैरिनेशन तैयार है। यहाँ पर ये चिकन जो है वज़न में एक केजी के आसपास है, तो ये सारे जो मेजरमेंट्स है एक किलो चिकन के हिसाब से है। चिकन के ऊपर इसको अच्छे से लगाना है। सारे जो चिकन के कट्स है इसके अंदर भी हमने ये मैरिनेशन को अच्छे से लगाना है। नींबू और नमक की वजह से चिकन जो है सॉफ्ट गलने में हेल्प होती है। तो ये वाला मैरिनेशन लगा के हमने चिकन को अच्छे से मैरिनेट होने देना है। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसको रात भर के लिए भी ऐसे रख सकते हैं और नेक्स्ट डे ये रेसिपी पूरी आगे की बना सकते हैं। लेकिन अगर टाइम नहीं है तो आप इसको आधे से एक घंटे के लिए भी छोड़ सकते हैं। तो नीचे की तरफ से भी इसको हमने अच्छे से लगाना है। आप चाहे तो नींबू के जो छिलके हैं इसके साथ इसको अच्छे से रब कर सकते हैं अगर आपके पास ब्रश नहीं है तो। तो यहाँ पर दोनों साइड से मैंने अच्छे से ये मैरिनेशन जो हमने बनाई थी वो लगा दी। अंदर की तरफ भी एक स्पून की मदद से आप इसको डालें और अच्छे से इसको घुमा लें ताकि अंदर के सारे साइड्स पे भी ये मैरिनेशन जो हमने बनाई है वो अच्छे से इसमें लग जाए। अब इसको ऊपर से हमने अच्छे से कवर करना है। ये पेपर आपके पास नहीं है तो नॉर्मल ढक्कन से भी आप ढक सकते हैं। इसके ऊपर जो भी आप ढक्कन रखेंगे वो अच्छे से इसके ऊपर फिट होना चाहिए, नहीं तो फ्रिज के अंदर जो है चिकन की स्मेल आने लगती है। तो यहाँ पर मैंने ये ऐसा पेपर यूज़ किया है जिसकी वजह से चिकन की स्मेल बिल्कुल भी फ्रिज के अंदर बाहर नहीं फैलेगी। यहाँ पर मैंने इसको बहुत अच्छे से सील कर दिया और इसको रखूँगी मैं आधे से एक घंटे के लिए। जब तक कि चिकन मैरिनेट हो रहा है तब तक इसकी और प्रिपरेशन हम कर लेते हैं। तो सेकेंड मैरिनेशन के लिए यहाँ पर कुछ चीज़ें मैंने काट कर रेडी की है। उसमें सबसे पहले यहाँ पर चिली फ्लेक्स लिए हैं मैंने पाव छोटा चम्मच, एकदम ये छोटे वाले चम्मच से मैंने लिया है पाव चम्मच जितना। इसके बाद यहाँ पर 15 से 20 ब्लैक पेपर लिए हैं। 7 से 8 लहसुन की कलियाँ को मैंने बहुत ही बारीक से ऐसे चॉप कर लिया है। नेक्स्ट यहाँ पर दो हरी मिर्चें बीच में से काट कर इसको मैंने बहुत ही फाइनली छोटा छोटा चॉप कर लिया। और यहाँ पर थोड़ा सा धनिया है, वन टेबल स्पून जितना होगा, जिसको भी मैंने काट कर छोटा छोटा कर लिया है। इसके बाद हमने यहाँ चाहिए दो बड़े चम्मच जितना दही। पर देख सकते हैं नॉर्मल चम्मच से दो चम्मच दही है, लेकिन दही को आपने ऐसे छन्नी के ऊपर रखना है ताकि दही के अंदर जो पानी होता है वो पूरी तरीके से निकल जाए। ये गाढ़ी दही हम एक बाउल में निकाल लेंगे। इसके बाद इसके ऊपर डालेंगे वन टीस्पून जितना गार्लिक पेस्ट, पाव चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर और हल्का सा नमक। नमक इसके पहले भी हमने ऐड किया हुआ है, तो यहाँ पर बस मैरिनेशन के हिसाब से हम नमक डालेंगे। यहाँ पर इस तंदूरी चिकन का फ्लेवर मैंने गार्लिक पेपर रखा हुआ है, इसकी वजह से मैं यहाँ पर सिर्फ गार्लिक पेस्ट को यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो इस मैरिनेशन के अंदर जिंजर गार्लिक का भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे, ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। दही के अंदर अगर कुछ गुठलियाँ हैं तो इनको भी आपने अच्छे से कोई स्पैचुला की मदद से तोड़कर अच्छे से स्मूथ सा पेस्ट बना लेना है। तो ये तैयार है। अब इसके अंदर बाकी की जो कटी हुई सारी चीज़ें थी इसको हमने ऐड कर लेना है। तो सबसे पहले चिली फ्लेक्स डाली है, इसकी वजह से चिकन जो है देखने में बहुत सुंदर लगता है, तो ज़रूर से आप इसको ऐड करें। नेक्स्ट मैंने तक काली मिर्च डाल दी, इसके बाद ये लहसुन भी हमने डाल दिया है और ये हरी मिर्ची तीखापन के लिए, और इसके बाद डालेंगे धनिया। तो यहाँ पर आधा मैंने यहाँ पर यूज़ किया है, आधा हम बाद में यूज़ कर लेंगे। अब इसको भी हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है, पूरा इसका अच्छे से एक बैटर हमने तैयार करना है। इसके अंदर हमने ब्लैक पेपर और गार्लिक को दो तरीके से डाला है। एक तो पेस्ट हमने डाली है गार्लिक की और छोटा-छोटा चॉप करके डाला, और ब्लैक पेपर की भी हमने पाउडर और साबुत ब्लैक पेपर डाली है, जिसकी वजह से इस चिकन के अंदर बहुत ही अच्छा टेस्ट निकलता है। अब एक घंटा होने जा रहा है तो चिकन को भी मैं फ्रिज से निकाल लेती हूँ। तो देख सकते हैं फ्रिज में चिकन बहुत ही अच्छे से मैरिनेट हो चुका है। इसको खोल लेते हैं और जो हमने पेस्ट बनाई थी इसको हमने अच्छे से इसके ऊपर लगा लेना है। चिकन में जो हमने कट्स लगाए इसके अंदर भी हम ये पेस्ट अच्छे से इसमें लगा लेंगे। तो अंदर की तरफ से भी बहुत ही अच्छे से मैंने चिकन में ये मसाला जो है बैटर है जो अच्छे से लगा लिया है। चारों ओर चिकन के अच्छे से ये पेस्ट को आपने लगाना है और इसको ऐसे लगा के आपने एक पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है, ताकि फ्रिज के अंदर से ये जब निकल के आएगा तो इसका टेम्परेचर थोड़ा सा नॉर्मल हो जाए। तो पाँच से छः मिनट के लिए हम ऐसे ही इसको बाहर रखेंगे। आप चाहें तो तुरंत भी कर सकते हैं, लेकिन ऐसा करने की वजह से चिकन जो है बहुत ही जूसी पक के तैयार होता है। तो एक पाँच से दस मिनट अगर टाइम है तो आप इसको यूँ ही बाहर पड़ा रहने दें और इसके बाद आगे की प्रोसेस करें। नेक्स्ट यहाँ पर हमने इसको पकाना है कुकर में, तो कुकर को रेडी कर लेते हैं। यहाँ पर ये पाँच लीटर का कुकर मैं यूज़ कर रही हूँ, जिसके अंदर चिकन बहुत अच्छे से फिट आता हो। आप कोई सा भी कुकर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए जो भी चिकन आप खरीदेंगे कुकर में आपके अच्छे से फिट होना चाहिए। इसमें डालते हैं एक गिलास पानी। नेक्स्ट इसके अंदर हमने एक स्टैंड को रखना है। स्टैंड के ऊपर तक हमने पानी नहीं डालना, स्टैंड आधे तक भीग जाए इतना हम पानी इसके अंदर डालेंगे। अब इसके अंदर हमने एक ऐसी प्लेट रखनी है और इसके ऊपर हम रखेंगे चिकन को। तो आप अपने हिसाब से आपके घर में जो भी बर्तन होंगे ऐसा स्टैंड कोई एक प्लेट अपने हिसाब से सिलेक्ट करें और इसके ऊपर ये चिकन को आराम से रख दें। जब हम होल चिकन ख़रीदते हैं तो इसके साथ हमें ये लीवर भी मिल जाता है, तो इसको भी मैंने थोड़ा सा मैरिनेशन लगा के चिकन के अंदर हम इसको डालेंगे ताकि ये अच्छे से पक जाए। अब कुकर को हमने गैस पे चढ़ाना है। इस कुकर में हमने सीटी लगानी है, ये चीज़ का ध्यान रखें। इसके पहले मैंने आपके साथ स्टीम रोस्ट चिकन शेयर किया था, जिसके अंदर आपने बिना सीटी लगाए चिकन को पकाना होता है, क्योंकि चिकन को हम पका के बाद में उसको कुकर को हम अवन वाली फीलिंग दे देते हैं, तो वहाँ पर हमने सीटी नहीं लगाई थी। अगर आपने वो वीडियो देखी होगी, नहीं देखी तो इसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी।
तो यहाँ पर आपने सीटी लगा के कुकर को पकाना है। पहले तो हम हाई फ्लेम पे रखेंगे। पहले सीटी लगने के बाद गैस को धीमा करें और धीमी आंच में आपने इसको बस 10 मिनट के लिए पकाना है। 10 से 12 मिनट के अंदर ये चिकन अच्छे से जूसी पक के तैयार हो जाता है। कुकर को आपने अपने आप ठंडे होने देना है और इसके बाद आपने इसको खोलना है। इसको खोलकर आप देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन सा चिकन हमारा पक के तैयार है। अब नेक्स्ट स्टेप जो हमें करनी है तो पाँच से दस मिनट के लिए हम चिकन को यूँ ही छोड़ देंगे। चिकन को हल्का सा सेट होने देंगे, हल्का सा इसका टेम्परेचर डाउन होने देंगे और इसके बाद ये आगे वाली प्रोसेस आपने करनी है। तो यहाँ पर एक ऐसा जाली स्टैंड मैंने लिया और चिकन को मैंने इसके ऊपर रखा है और चिकन को निकालने के बाद नीचे बचा हुआ जो ये पानी है चिकन का, ये स्टॉक आप, ये चिकन स्टॉक बोल के आप इसको यूज़ कर सकते हैं कोई भी करी के अंदर। और अगर आपको राइस पकाना है तो इस वाले पानी के अंदर आप राइस पकाएंगे तो बहुत ही फ्लेवरफुल राइस आपके बनके तैयार होंगे, जो कि इस चिकन के साथ आप खा सकते हैं। तो इस पानी को वेस्टेज ना समझे, इसको आप यूज़ कर सकते हैं। अब चलते हैं चिकन की तरफ। अगर आपके पास ये मैरिनेशन बची हुई है तो ये मैरिनेशन इसके ऊपर लगाएंगे। आप चाहे तो यहाँ पर बटर को भी यूज़ कर सकते हैं, बटर भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको थोड़ा सा मैरिनेशन ऊपर से लगा लिया। कटी हुई हरा धनिया जो हमने पहले ही बचा के रखा हुआ था। नेक्स्ट यहाँ पर थोड़े से चिली फ्लेक्स भी मैंने इसके ऊपर स्प्रिंकल करी है ताकि ये देखने में सुंदर लगे। और इसके बाद आपने इसको गैस पे अच्छे से स्मोकी फ्लेवर देना है। इसको आपने जलाना नहीं है, लेकिन हाई फ्लेम पे हम इसको ऐसे जाली के ऊपर पकड़ के चलाते रहेंगे ताकि इसके ऊपर की जो स्किन है वो अच्छे से टाइट हो जाए। इसके फ्लेवर को एनहांस करने के लिए यहाँ पर मैंने थोड़ा-थोड़ा बटर भी इसके ऊपर लगाया है। बटर लगाने की वजह से इसके अंदर बहुत अच्छे से स्मोकी फ्लेवर और निखर के आता है और खाने में ये ज़बरदस्त लगता है। बिल्कुल आपको लगेगा तंदूर के अंदर आपने ये चिकन को पकाया। तो ये स्टेप को ज़रूर से करें। यहाँ पर चाहे तो आप बीच-बीच में गैस को ऑफ कर सकते हैं और ऐसे छोटे-छोटे स्पॉट्स आपको जब दिखने लगे तो आप समझ जाए चिकन अपना अच्छे से भुन चुका है। बहुत ज़्यादा नहीं भुनना, नहीं तो ये ड्राई हो सकता है। तो यहाँ पर ये तैयार है। इसकी आपने प्लेटिंग कर लेनी है। कुछ सैलड के साथ मैंने इसको सर्व किया था। ये बहुत अच्छे से पक चुका है और इसके अंदर बहुत ही अच्छे से जूसी फ्लेवर्स मौजूद है। इसके अंदर हमने जो लीवर डाला था ये भी बहुत ही अच्छे से पक चुका है। घर पे छोटी-मोटी पार्टी हो, कोई स्पेशल गेस्ट आने वाले हो तो ये बेहतरीन सा चिकन आप बना के तैयार कर सकते हैं। इसकी सारी प्रिपरेशन आप पहले दिन करके रख सकते हैं और टाइम पे आपको जब जिस दिन सर्व करना है उस दिन बाकी की प्रिपरेशन कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया लाजवाब रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करके देखिए। इसके पहले अपने चैनल पर हमने चिकन की बहुत सारे रेसिपीज़ डाली हुई है। अगर आपने उनको नहीं देखा तो ज़रूर एक बार चैनल की प्लेलिस्ट को चेक करें। तो ये रेसिपी आपको ज़रा भी हेल्पफुल लगी हो तो इसे लाइक करें और ऐसे मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए MakingCooking non veg इस मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।